हेलो दोस्तों, नमस्ते। मेरा नाम Dr Ashish Kaushik है और मैं as an AYUSH medical officer government of Haryana के लिए काम करता हूँ। आजकल जैसे कि CORONAVIRUS का पेंडेमिक चल रहा है, तो हम लोगों की भी ड्यूटी इस पेंडेमिक में लगाई गई है सरकार के द्वारा। अब तो दोस्तों, मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। हम लोगों ने ये देखा कि कुछ पेशेंट्स में ऐसा देखने को आता है, अगर वो CORONAVIRUS पॉजिटिव है और 14 दिन के आइसोलेशन के बाद में उनका दोबारा से रीसैंपल किया जाता है तो उनका सैंपल दोबारा से पॉजिटिव आ जाता है। अब ऐसा क्यों होता है दोस्तों? क्योंकि जो दो टेस्ट हैं, RT-PCR TEST और रैपिड एंटीजन बॉडी टेस्ट, ये दोनों टेस्ट बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक होते हैं, बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं। मैं दोस्तों इस चीज़ की गारंटी लेता हूँ कि आपका टेस्ट फॉल्स नेगेटिव आ सकता है, लेकिन फॉल्स पॉजिटिव कभी भी नहीं आएगा। वो इसलिए नहीं आएगा क्योंकि ये दोनों ही टेस्ट आपके माइन्यूट से माइन्यूट वायरस के पार्टिकल्स को पकड़ लेते हैं, जिससे कि आपका टेस्ट पॉजिटिव आता है। अब जो ये टेस्ट है, इनको ये नहीं पता होता कि जो वायरस का पार्टिकल उन्होंने पकड़ा है वो वाइबल है या नॉन वाइबल है। देखिए दोस्तों, जो नॉन वाइबल वायरस के पार्टिकल्स होते हैं वो ना तो मल्टीप्लाई कर पाएंगे आपकी बॉडी में और ना, ना ही वो वायरस आपकी बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसमिशन हो पाएगा। इसलिए दोस्तों, ये टेस्ट पॉजिटिव आने का मतलब ये नहीं है कि आपका वायरस वाइबल हो गया है, मतलब कि वो मल्टीप्लाई कर रहा है और वो आपको सिम्टम्स अब भी प्रोड्यूस कर सकता है, वो आपके थ्रू किसी दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट हो सकता है। तो बिल्कुल ही निश्चिंत हो जाना चाहिए। अगर 14 दिन के बाद भी अगर आपका टेस्ट पॉजिटिव आता है तो इसका मतलब यही है कि जो कि जो भी वायरस डिटेक्ट हो रहा है वो नॉन वाइबल है, वो ना तो मल्टीप्लाई कर पाएगा और ना ही वो किसी दूसरे को ट्रांसमिट हो पाएगा। अब दोस्तों, इसके लिए कौन-कौन सी रिसर्च की गई है? देखिए दोस्तों, CORONAVIRUS जनवरी 2019 से लेकर अभी तक काफ़ी रिसर्च की गई है CORONAVIRUS के ऊपर में। अब कौन-कौन सी रिसर्च है? सबसे पहली रिसर्च हुई थी साउथ कोरिया में। South Korea Institute of Control of Disease Prevention की ये स्टडी में पाया गया था कि जो भी वायरस 14 दिन के बाद भी डिटेक्ट हो रहा है वो वायरस का पार्टिकल नॉन वाइबल है। नॉन वाइबल का मतलब मैं फिर से बता देता हूँ, ना तो वो मल्टीप्लाई कर पाएगा ना ही वो ट्रांसमिट कर पाएगा आपके थ्रू किसी और में। और दोस्तों एक चीज़ और, 14 दिन के बाद भी अगर आपको लग रहा है कि मुझे बार बार फीवर आ रहा है या फिर मुझे कोई दिक्कत हो रही, कोई सिम्टम्स आ रहे हैं, तो उसका ये मतलब नहीं है कि वो आपको CORONAVIRUS के कारण ही आ रहे हैं। हो सकता है कि आपको दूसरे वायरस के थ्रू भी ये इन्फेक्शन हो गया हो, लाइक कॉमन कोल्ड हो जाए या कोई सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन आपको हो जाए। तो दोस्तों बिल्कुल निश्चिंत हो जाना चाहिए। अगर आपको 14 दिन का क्वारंटाइन पीरियड पूरा हो चुका है, आइसोलेशन पीरियड पूरा हो चुका है और फिर भी आपका CORONAVIRUS का टेस्ट पॉजिटिव आ रहा है, तो वो वायरस आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, ना ही आपको, ना ही वो किसी और को, और ना ही उसके कारण आपको कोई सिम्टम मिलेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जो भी मैंने आपको बताया उससे आपको सेटिस्फेक्शन मिलेगा।
और बिल्कुल ही घबराने की बात नहीं है और ना ही आपको डिप्रेशन में जाना है, ना ही आपको हताशा में जाना है कि मेरा CORONAVIRUS अभी भी मेरी बॉडी में है। क्योंकि दोस्तों एक एग्जांपल मैं आपको और देता हूँ। आपने टाइफाइड के बारे में सुना होगा, टाइफाइड जिसको हम लोग मोती जारो बोलते हैं। अब क्या होता है, टाइफाइड वायरल इन्फेक्शन नहीं होता है। टाइफ हम लोग टाइफाइड में साल्मोनेला टाइफाई एक बैक्टीरिया होता है जिसके कारण भी आपको टाइफाइड हो जाता है, जिसके कारण फीवर एक महीने तक चला जाता है आपका। अब उसमें हम लोग क्या करते हैं, उसमें एक विडाल टेस्ट करवाया जाता है। विडाल टेस्ट, अगर आपको फीवर आ रहा है तो दूसरे हफ्ते में आपको विडाल टेस्ट करवा देंगे। विडाल टेस्ट पॉजिटिव आ गया तो समझ लो आपको टाइफाइड कंफर्म हो गया। उसके बाद विडाल टेस्ट होता है वो एक एक साल तक पॉजिटिव आ जाता है। हाँ जी दोस्तों, एक एक साल तक वो पॉजिटिव आता है। वो किस लिए पॉजिटिव आता है? क्योंकि जो विडाल टेस्ट है वो उस बैक्टीरिया के पार्टिकल्स को एक साल तक भी डिटेक्ट कर रहा है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि वो बंदा उसका ट्रीटमेंट होने के बाद भी उसको मोती जा रहा है, उसका यही मतलब है कि उसकी बॉडी में एंटीबॉडीज़ बन चुकी है और इस कारण उसका जो टेस्ट है वो पॉजिटिव आ रहा है। सिमिलरली दोस्तों, चौदह दिन के बाद में आपको CORONAVIRUS के खिलाफ में एंटीबॉडीज़ बन जाती हैं, जिसको हम लोग इम्यूनोग्लोबुलिन जी बोलते हैं। तो आपकी वो एंटीबॉडीज़ बन चुकी है और अभी तक कोई भी ऐसा प्रूफ नहीं मिला कि आपको री इन्फेक्शन हो जाए। खबरें ज़रूर आई थी जापान में कि री इन्फेक्शन हो गया है, री इन्फेक्शन हो गया है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जब उसकी रिसर्च की गई तो ये पाया गया कि वो जो उनका इन्फेक्शन था वो CORONAVIRUS से नहीं था, वो दूसरे वायरस से उनको इन्फेक्शन हुआ था, जिसमें मोस्टली कॉमन कोल्ड आता है। तो दोस्तों बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। एक रिसर्च और मैं बता देता हूँ, डॉक्टर स्टेल्जर हैं न्यू साउथ वेल्स ऑस्ट्रेलिया में, उन्होंने भी ऐसी रिसर्च की थी कि री जो री सैंपल करने के बाद भी जो टेस्ट पॉजिटिव आ रहे वो क्यों आ रहे हैं। तो उन्होंने तो उन्होंने ये पाया था कि जो भी वायरस पार्टिकल्स हैं, जो भी उसका जीनोम है, वो इतना नॉन वाइबल है कि वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ जो भी मैंने आपको बताया उससे आप रीएश्योर हुए होंगे। अगर आपको फिर भी कोई भी कन्फ्यूजन है आप मुझसे वो पूछ सकते हैं।